हेलो बच्चों, welcome to myclassroom. मेरा नाम सुधांशु शेखर है और आज हम लोग देखेंगे nso में 2018-19 में आए हुए पेपर, जिसमें हम लोग आज सॉल्व करेंगे CHEMISTRY का सेक्शन। और CHEMISTRY में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आए थे वो सारे के सारे उस पर्टिकुलर पेपर के अंदर 2018-19 के अंदर, वो हम आज यहाँ पे सॉल्व कर रहे होंगे। उससे पहले थोड़े बहुत गाइडलाइंस तो आपको पता होगा कि LOGICAL REASONING के इस पर्टिकुलर पेपर के अंदर 10 क्वेश्चन होते हैं, साइंस सेक्शन में 35 क्वेश्चन होते हैं और अचीवर सेक्शन के अंदर 5 क्वेश्चन होते हैं। जो 10 क्वेश्चन और 35 क्वेश्चन है, इसके लिए आपको मिलेंगे प्लस वन मार्क्स अगर आप सही आंसर टिक करेंगे, सही अगर ओएमआर में फिलिंग करेंगे। और अचीवर सेक्शन के अंदर आपको मिलेंगे plus three marks for the right answer. अगर आपने लेट सपोज कोई क्वेश्चन रॉन्ग कर दिया तो आपको 0 नंबर मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पर निगेटिव मार्किंग नहीं है, पूरे पेपर के अंदर कहीं निगेटिव मार्किंग नहीं है। उससे पहले बच्चों आपको पेपर स्टार्ट करने से पहले कुछ बातें ध्यान में रखनी है, जैसे कि कैलकुलेटर लेके नहीं जाना है, वहां पे अलाउड नहीं है calculation using calculator. Apart from that you should not use red ball pen for the OMR filling. आपको ब्लैक या ब्लू बॉल पेन ही यूज करना है, या नहीं तो एचबी पेंसिल यूज कर सकते हैं आप फॉर द ओएमआर फिलिंग। और ओएमआर कैसे फिल करना है, एकदम प्रॉपर गोले में फिल करना है। अगर आपको आपने हाफ गोला फिल किया है, दूसरे ऑप्शन में गोला फिल कर दिया, या फिर दो ऑप्शन एक साथ फिल कर दिया, तो वैसे केस में आपके जो आंसर होंगे वो इनवैलिड हो जाएंगे। आपको पेपर करने के बाद ओएमआर शीट को अपने इन्विजिलेटर को सबमिट करना है, तभी आपका रिजल्ट बनेगा, अदरवाइज रिजल्ट नहीं बनेगा। तो ये कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है पेपर से पहले, और थोड़ा सा कॉन्फिडेंट रहना है, बिल्कुल नर्वस फील नहीं करना है। पेपर ही तो है, अगर आते होंगे तो सारे क्वेश्चन सही हो जाएंगे, नहीं आते होंगे तो कोई बात नहीं, अपन दिमाग लगाएंगे। और थोड़ा बहुत अगर लेट सपोज किसी ऑप्शन में डाउट है, दो ऑप्शंस में डाउट है, तो वहां पर अपन थोड़ा सा स्मार्टली एक्ट करके एक एक आंसर टिक कर देंगे, जस्ट बिकॉज ऑफ यहाँ पर निगेटिव मार्किंग नहीं है। चलिए तो शुरू करते हैं स्टार्ट पेपर आज CHEMISTRY का। सबसे पहला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन क्या बोलता है, which of the following statement is are correct, right, correct पूछ रहा है। During nuclear fission mass is transfer into energy. आपको पता होगा आइंस्टाइन का इक्वेशन है E equals to M C square, और जिसके थ्रू आपको पता होना चाहिए कि रेडियो एक्टिव, जब कभी भी रेडियो एक्टिव रिएक्शंस हो रहे होते हैं, रेडियो एक्टिव फिजन हो रहे होते हैं, तो वैसे केस में आपको जो मास होता है वो एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है, राइट। तो वैसे केस में मैं बोल सकता हूं कि भाई साहब पहला स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है propane is important constituent of no natural gas, बिल्कुल बात गलत है ये वाला। तीसरा बोलता है the main component of LPG is butane, बिल्कुल सही बात है, ब्यूटेन ही वो कंपोनेंट है जो एलपीजी में हमें मिलता है, लिक्विड पेट्रोलियम गैस के अंदर। तो मेरा आंसर हो जाएगा जो अपन घर में भी यूज करते हैं इनफैक्ट एलपीजी गैस, तो मेरा आंसर हो जाएगा करेक्ट ऑप्शंस में से 1 and 3 would be the correct answer. So मेरा option number C will be the correct. So option number C के साथ अपन आगे निकल जाएंगे, option number C is correct. तो ऑप्शन नंबर सी बेटा कर देंगे करेक्ट, राइट। चलिए तो ऑप्शन नंबर सी हमने यहाँ पर करेक्ट कर दिया, ऑप्शन नंबर सी।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ बोलता है कि भाई साहब कुछ ऐसा हुआ कि गीतिका ने चार टेस्ट ट्यूब लिए वन टू थ्री फोर और each contains ten M L of different solution. Okay, then different substances were are, are added to each test tube as shown in the figure. Okay, और उसको अच्छी तरह से शेक किया। फिर उसके बाद देखा जाता है कि देखो पहला वाले में क्या है, बैटरी एसिड है। बैटरी एसिड कौन होता है, सल्फ्यूरिक एसिड होता है बेटा। लेड स्टोरेज बैटरी के अंदर सल्फ्यूरिक एसिड होता है। उसमें उन्होंने 10 ml वाटर का ऐड कर दिया। उसके बाद वन मोलर अमोनिया सोल्यूशन है, अमोनिया बेसिकली बेसिक सोल्यूशन होता है, उसमें 10 ml बाहर से उसने ऐड कर दिया। तीसरा बोलता है कि 10 ml of potassium hydroxide add कर दिया, तो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को डाला वॉशिंग सोडा के अंदर, वॉशिंग सोडा के अंदर उसने पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को डाला। और चौथे में उन्होंने क्या करा, चौथे में उन्होंने कॉस्टिक सोडा को डाला और बाहर से क्या डाला, बाहर सॉरी अंदर में क्या है इसके present one molar you know hydrochloric acid, right. तो वैसे केस में अगर अपन देखें कौन सा ऑप्शन सही है, तो देखो ध्यान से बेटा, पहला बोलते हैं the order of pH of the given solution is three four two one. सबसे ज्यादा थ्री का है, फिर फोर का है, फिर टू का है और फिर वन का है। तो भाई साहब हमें पता है कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड का जो तुम्हारा पीएच होगा, अगर हम उसके बाहर से क्या डाल रहे हैं, अगर हम बाहर से ten molar, right, ten molar, यहाँ भी देखो, यहाँ पे देखो ये वन मोलर टेन एम एल है, ये भी टेन एम एल वन मोलर है। तो वैसे केस में दोनों के दोनों बिल्कुल एक स्ट्रॉन्ग बेस एक स्ट्रॉन्ग एसिड है, दोनों आपस में रिएक्ट करके पीएच सेवन कर देंगे। तो पीएच सेवन करने के कारण इसका तो पीएच सेवन है, राइट, इसका पीएच सेवन है। वेर एज यहाँ पे बैटरी एसिड है, बैटरी एसिड का मतलब एच टू एस ओ फोर है, तो पीएच की वैल्यू बहुत कम होगी। तो वन का तो पीएच सबसे कम है, बिल्कुल मुझे दिख भी रहा है। उसके बाद तुम्हारा, उसके बाद तुम्हारा फोर होना चाहिए, उसके बाद तुम्हारा फोर होना चाहिए। सबसे आगे तुम्हारा, सबसे आगे देखो, अगर वॉशिंग सोडा के अंदर आपने, वॉशिंग सोडा सोल्यूशन के अंदर आपने क्या करा, आपने बाहर से NaOH डाल दिया, सोडियम हाइड्रोक्साइड डाल दिया, तो वैसे केस में पीएच वैल्यू जो होगी वो बढ़ेगी। यहाँ भी अगर देखा जाए, मतलब पीएच वैल्यू बढ़ने के रीजन क्या है सर, सोडियम हाइड्रोक्साइड एक अच्छा बेस है, तो पीएच की वैल्यू बहुत हाई हो जाएगी। और यहाँ पर अगर बात करें अपन, तो अपन टेन एम एल वाटर में टेन एम एल वाटर डाल रहे हैं वन मोलर अमोनिया सोल्यूशन, जो एक वीक बेस सोल्यूशन होता है। तो वैसे केस में सबसे आगे थ्री है, उसके बाद टू होना चाहिए, फिर फोर होगा और फिर वन होगा, तो ये आंसर होना चाहिए, जबकि यहाँ पे कुछ और दे रखा है तो मेरा ये ऑप्शन करेक्ट नहीं होगा। अगला बोलता है drop of phenolphthalein remain colourless in test tube one and four. One and four के अंदर ड्रॉप ऑफ फिनोफ्थेलिन जो है वो कलरलेस रहेगा। हमें पता है कि भाई साहब जो फिनोफ्थेलिन होता है वो न्यूट्रल मीडियम में या एसिडिक मीडियम में कलरलेस होता है। अगर मैं बेसिक मीडियम की बात करूं जहां पे पीएच रेंज आठ के आसपास होती है, तो वहां पर वो पिंक कलर का हो जाता है। तो वैसे केस में मेरा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल मेरे को करेक्ट दिख रहा है, बी मेरे को करेक्ट दिख रहा है। इसने पूछा था इनकरेक्ट पूछा है, इसने इनकरेक्ट पूछा है, तो पहला वाला तो इनकरेक्ट था।
दूसरा वाला करेक्ट है, तीसरा वाला देख लेते हैं, methyl orange indicator turn red in test tube two and three. नहीं, बिल्कुल नहीं है। मिथाइल ऑरेंज जो है वो टेस्ट टेस्ट ट्यूब नंबर टू और थ्री में रेड नहीं होगा, रेड नहीं होगा क्योंकि हमें पता है ये बेसिक मीडियम में रेड नहीं होता है, तो टू और थ्री में बेसिक में रेड नहीं होगा। तो मेरा जो है वो ए और सी दो इनकरेक्ट स्टेटमेंट हैं और इस कारण से आंसर हो जाएगा तुम्हारा both A and C, right. Both A and C is incorrect, both A and C is incorrect, B option is correct. तो मेरा आंसर चूंकि उसने पूछा था इनकरेक्ट कौन सा है, तो I will go with A and C. अगला क्वेश्चन बोलता है the given apparatus is used to study diffusion of few gases, right, at same temperature and pressure. Which of the following pair gases would diffuse into vacuum with different speed? तो अगर आपको मैंने बताया हो कभी पिछले टेस्ट, आई मीन पिछला लेक्चर जब अपन ले रहे थे, पिछला एक पेपर को देख रहे थे, तो उसके अंदर मैंने आपको बताया था कि डिफ्यूजन का जो रेट होता है वो मास के, मोलर मास के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है रूट अंडर। तो वैसे केस में अगर किसी दो का मोलर मास इक्वल है तो डिफ्यूजन का रेट भी सेम होगा, अगर अनइक्वल है तो डिफ्यूजन का रेट भी डिफरेंट होगा। अब यहां पर देखें तो कार्बन मोनोऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड का मास डिफरेंट है, तो हंड्रेड परसेंट जो रेट ऑफ डिफ्यूजन होगा वो R one not equal to R two होगा। यहां पर देखो कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन का मास सेम है तो मतलब R one equal to R two होगा। तीसरे वाले में N H three N two के अंदर मास इक्वल नहीं है तो obviously R one not equal to R two होगा। और चौथे वाले में कार्बन डाइऑक्साइड एंड मीथेन के अंदर मास इक्वल नहीं है तो R one not equal to R two होगा, राइट। क्योंकि प्रेशर और टेम्परेचर कंडीशन सेम है तो ओनली मास पे डिपेंडेंसी है। तो I will go with option number, I mean कौन कौन सा इसमें से सही है तो अपन देखते हैं तो कौन कौन सा सही है। तो मेरे पास जो सही दिख रहा है मेरे को वो दिख रहा है वन वन थ्री फोर। अब वन थ्री फोर कौन से ऑप्शन में दिख रहा है बेटा, तो एकमात्र ऑप्शन है ए जिसमें वन थ्री फोर दिख रहा है, तो मेरा आंसर ए हो जाएगा। बस सिंपल है कि भाई साहब रेट जो होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है मोलर मास के या मोलिकुलर मास के, अगर यहां पर टेम्परेचर प्रेशर कंडीशन सेम है तो। और एरिया ऑफ डिफ्यूजन भी सेम दिख रहा है मेरे को क्लियरली, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन भी सेम है दोनों के लिए। तो वैसे केस में I will go with, I will go with क्या बच्चा, I will go with the molecular mass only. और मॉलिक्यूलर मास अगर इक्वल है तो रेट ऑफ डिफ्यूजन इक्वल होगा, अगर मॉलिक्यूलर मास इक्वल नहीं है तो रेट ऑफ डिफ्यूजन भी इक्वल नहीं होगा, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है कि chlorination in the presence of sunlight किसका हो सकता है, तो हमें पता है भाई साहब एल्केन का हो सकता है। तो I will go with P with four, addition of H two in to give saturated compound. तो हमें पता है एल्कीन में अगर हम हाइड्रोजन डालते हैं in the presence of nickel catalyst तो we get what, we get alkene to alkane, right. मतलब unsaturated to saturated one, alkene to alkane. बहुत सिंपल रिएक्शन होता है ये वाला। अगला है formation of alkene by heating with concentrate H two S O four. तो याद करो कॉन्सेंट्रेट H two S O four के कंडीशन में एलिमिनेशन होता था और एलिमिनेशन में पानी बाहर निकलती थी। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मान लो मैंने C two H five O H लिया और हमने इसमें क्या करा, हमने इसमें कॉन्सेंट्रेट H two S डाल दिया, अगर हमने कॉन्सेंट्रेट H2SO4 डाल दिया विथ हीट, विथ हीटिंग, तो वैसे केस में आपको क्या मिलेगा, आपको मिल जाएगा C2H4, मतलब एल्कोहल से एल्कीन का फॉर्मेशन होगा। तो I will go with R जो है वो वन के साथ है। उसके बाद reaction with alcohol to give ester, बिल्कुल बात सही है। कार्बोक्सिलिक एसिड को जब हम क्या करते हैं, एल्कोहल के साथ रिएक्ट कराते हैं तो हमें एस्टर का फॉर्मेशन मिलता है, राइट। तो ये प्रोसेस तो बहुत ही फेमस है, class 10th में बिल्कुल ये रिएक्शन दे रखा है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन के अंदर कि एस्टर का फॉर्मेशन जो है वो कार्बोक्सिलिक एसिड एंड एल्कोहल के साथ मिलाने से होता है, पानी बाहर निकलती है और फाइनली एल्कोहल से, I mean alcohol plus carboxylic combine होके एस्टर का फॉर्मेशन करते हैं। तो यहां पर अगर देखा जाए तो P का फोर, P का फोर मेरे को दो ऑप्शन में दिख रहा है, तो मतलब ये और ये तो तुम्हारा रॉन्ग हो गया। उसके बाद Q का, Q का थ्री है, तो Q का थ्री मेरे को, Q का थ्री मेरे को कहां दिख रहा है बेटा, तो Q का थ्री यहां दिख रहा है, मतलब ऑप्शन नंबर डी के साथ मैं निकल जाऊंगा बाहर। Option number D is the correct answer, right. तो करेक्ट आंसर यही होगा। सर सारे रिएक्शन लिख के दिखा दो, बहुत सिंपल है बेटा। इसे पहला रिएक्शन है, लेट्स सपोज सी एच फोर डाला हमने with C L two in the presence of sunlight, तो सनलाइट के प्रेजेंस में ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा C H three C L, right, और बाहर निकलेगा एच सी एल। उसके बाद है अगला, देखो यहाँ पर सी टू एच फोर को अगर तुमने एल्कीन में, तुमने ये एल्कीन है, इथीन है, अगर तुमने इसमें हाइड्रोजन डाला in the presence of nickel catalyst, तो वैसे केस में आपको क्या मिलेगा, सी टू एच सिक्स। ये अनसैचुरेटेड था, ये सैचुरेटेड है। और लास्ट वाला जो है उसमें क्या होता है, तो उसमें होता है C two H five O H, अगर मान लो मैंने ले लिया in the presence of C H three C O O H, C H three C O O H, तो पानी बाहर निकलेगी, पानी बाहर निकलेगी और वैसे केस में बन जाएगा C H three C O O C O O C two H five, right. ये तुम्हारा एस्टर है, ये अल्कोहल था और ये कार्बोक्सिलिक एसिड है, राइट। तो यही चार रिएक्शन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन में से एक। ये सारे क्वेश्चंस, ये सारे रिएक्शंस आपके टेंथ क्लास में कार्बन इट्स कंपाउंड में मेंशन्ड है, properties of carbon, right, properties of carbon in compound. चलिए अगला क्वेश्चन है, बोलता है Ankur has 32 grams of ozone, Nishant has 0.5 mole of P4 while Rashmi has इतना molecule of N2. Which of the following statement, I mean which of the following order of the number of electron they have, correct कौन सा है ये पूछ रहा है। तो देखो ध्यान से बेटा, अगर अंकुर, अंकुर के पास 32 ग्राम ओजोन है तो भाई साहब सबसे पहले तो 32 ग्राम से हम निकाल लेंगे मोल, तो 32 डिवाइड बाय 48, उसमें मल्टीप्लाई कर देंगे एवोगैड्रो नंबर से, तो नंबर ऑफ ओजोन आ जाएगा। देखो ध्यान से, नंबर ऑफ ओजोन आ जाएगा। और जब उस नंबर ऑफ ओजोन में हमने नंबर ऑफ ओजोन मॉलिक्यूल निकाल लिया, अब नंबर ऑफ ओजोन मॉलिक्यूल में अगर हम मल्टीप्लाई कर दें कि एक ओजोन में कितने इलेक्ट्रॉन हैं उससे, तो फिर हमें मिल जाएगा number of electron. Basically number of electron क्या होता है, तो टोटल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल या atom into total number of electron present in one molecule और वन एटम, राइट। अब अगर यहाँ O3 की बात कर रहे हैं आप, तो O3 के अंदर हमें पता है कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, तो एट इंटू थ्री, मतलब सर एट इंटू थ्री क्यों किया आपने, बिकॉज एक ऑक्सीजन में आठ होता है तो तीन में कितना होगा ट्वेंटी फोर, तो अगर मैंने इसको ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई कर दिया तो यही तुम्हारा टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, पहला वाला केस।
जो कि अंकुर के पास है। अब दूसरा वाला है 0.5 मोल ऑलरेडी दे रखा है, तो 0.5 मोल को जब एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई करोगे और फिर उसके बाद ये तुम्हारा आ गया number of P4, number of P4 molecule आ चुका है because of mole into Avogadro number gives us the number of molecule. उसके बाद अगर मैं एक फास्फोरस में कितने इलेक्ट्रॉन हैं अगर मैं कैलकुलेट कर लूं, एक P4 molecule में कितने इलेक्ट्रॉन हैं अगर मैं कैलकुलेट कर लूं और मल्टीप्लाई कर दूं तो I will get the number of electron. और हमें पता है एक फास्फोरस के अंदर, एक P4 unit के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन होंगे बेटा, तो फास्फोरस का एटॉमिक नंबर होता है 15, तो 15 इंटू अपन 4 कर देंगे दैट इज 60, राइट। तो ये आ गया तुम्हारा 60 इंटू 0.5 इंटू Na, राइट, मतलब 30 Na, ये आ गया तुम्हारा 30 Na। उसके बाद यहां पे सॉल्व कर लेते हैं, तो 24 से 2 टाइम्स में गया, 2 से ये, आ, 16 टाइम्स में गया, तो ये आ गया तुम्हारा 16 Na। उसके बाद अब अगला वाला आते हैं, अगला वाला बोलता है कि भाई साहब जो अगली है, अगला बच्चा है उसका नाम है रश्मि, और रश्मि ने नाइट्रोजन के इतने मॉलिक्यूल ले रखे हैं, तो सीधा नाइट्रोजन का मॉलिक्यूल दे रखा है एवोगैड्रो नंबर के इक्वल, और हमें पता है नाइट्रोजन जो है उसके अंदर एक नाइट्रोजन के अंदर टोटल मिला के 14 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो मेरा आंसर हो गया 14 Na। अब अपन कंपेयर कर लेते हैं, सबसे आगे 30 Na मतलब सबसे ज्यादा होगा किसके पास, सबसे आगे आज सबसे ज्यादा होगा निशांत के पास, फिर होगा अंकुर के पास, और लास्ट में होगा तुम्हारे रश्मि के पास। तो अपन ऑप्शन नंबर कौन सा करेंगे, सबसे आगे निशांत, फिर अंकुर और फिर रश्मि। निशांत, अंकुर और रश्मि, मतलब ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो गया। क्या करना था इसमें, तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल निकालने थे, मोल इनटू एवोगैड्रो नंबर करके। अगर डायरेक्टली मॉलिक्यूल दे रखे हैं तब तो वेल एंड गुड, अगर नहीं दे रखे हैं तो मोल से एवोगैड्रो नंबर को मल्टीप्लाई करो। यहाँ मास दे रखा था तो मैंने मास से पहले मोल निकाला, मोल में एवोगैड्रो नंबर मल्टीप्लाई किया तो हमें मॉलिक्यूल मिला, और फिर उसमें जब मैंने एक मॉलिक्यूल में कितने इलेक्ट्रॉन हैं उससे मल्टीप्लाई किया तो मुझे टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन मिल गया। एक मॉलिक्यूल में कितने इलेक्ट्रॉन थे, 24 थे ओजोन के अंदर, तो टोटल मॉलिक्यूल में कितने होंगे तो मैंने मल्टीप्लाई कर दिए तो मेरे को आंसर 16 एन ए मिला। तो इस तरह से ये क्वेश्चन आंसर नंबर ए हो जाएगा इसका। क्वेश्चन सिंपल क्वेश्चन में से एक। मैं जो पेपर का ट्रेंड्स देख रहा हूं वो कुछ ऐसा है कि अगर तुमने सारे ईयर के पेपर सॉल्व कर रखे हैं तो क्वेश्चन का नेचर ऑलमोस्ट सिमिलर होता है, फॉर्मूलाज ऑलमोस्ट सिमिलर सिमिलर सी ही लग रही होती है, और जो ट्रेंड है, जो टॉपिक्स उठा रहे हैं मोस्टली पेपर्स के अंदर, वो पेपर्स के टॉपिक्स भी लगभग फिक्स से हैं। जैसे फॉर एग्जांपल पीएच के ऊपर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, मोस्टली क्वेश्चन ये number of atom molecule electron के ऊपर पूछा जा रहा है, बॉइलिंग पॉइंट के ऊपर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, मिसिबल इमिसिबल के ऊपर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, टाइप्स ऑफ कोलाइडल solution के ऊपर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, एटम के ऊपर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, एटॉमिक इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, आइसोटोप के ऊपर क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं बेटा, तो इनके ऊपर अगर स्ट्रॉन्ग अपन अच्छा अगर होल्ड बना लें तो ये पेपर आराम से आपसे हो सकते हैं।
अगला क्वेश्चन बोलता है एक लेड नाइट्रेट, एक मेटल नाइट्रेट है जो मेटल ऑक्साइड देता है प्लस पी गैस देता है प्लस ब्राउन गैस देता है। तो हमें पता है सर कि भाई साहब यहाँ पर जो मेटल नाइट्रेट है वो कौन है, तो वो है तुम्हारा PbNO3 का होल ट्वाइस। सर क्यों ऐसा कैसे पता चला आपको? तो पता इसलिए चला बेटा because जब इसको जब हम लोग हीटिंग करते हैं तो ये PbO बनता है, और PbO बनने के बाद उसके बाद क्या होता है, एक कलरलेस गैस O2 निकलती है और साथ में NO2 निकलती है। NO2 का क्लास कैसा, कलर कैसा होता है, तो ब्राउन कलर का होता है। और जो कलरलेस गैस होता है वो कौन होता है, तुम्हारा ozone gas, I mean oxygen gas होता है, क्योंकि ऑक्सीजन कलरलेस होता है। हमें पता है एटमॉस्फेरिक गैस कैसे होते हैं, कलरलेस होते हैं। एटमॉस्फेरिक गैस के अंदर कोई कलर नहीं होता, इसलिए एटमॉस्फेयर का कोई ऐसा कलर नहीं है। बादल का कलर है, उसके पीछे रीजन कुछ और है, आप लोगों को पता होगा कि वही सनलाइट वगैरह का रीजन है, लेकिन हमें पता है एटमॉस्फेरिक गैस का कोई कलर नहीं है। चलिए अब बोलता है कि अगर हमने इसको H2O plus KI के साथ डाला तो ये येलो प्रेसिपिटेट का फॉर्मेशन हुआ। तो हमें पता है भाई साहब कि अगर हम PbNO3 को क्या करेंगे, PbNO3 का होल ट्वाइस को, होल ट्वाइस को जब हम KI के साथ लेके जाएंगे तो हमें बनेगा PbI2, हमें बनेगा PbI2 और साथ में बनेगा क्या बेटा, साथ में बनेगा तुम्हारा KNO3। ये हो गया तैयार। चलिए अब आते हैं फटाफट वन टू वन ऑप्शंस के ऊपर। पहला बोलता है an alloy of metal present in X is use for the soldering purpose. बिल्कुल बात सही है, लेड का जो मेटल, जो लेड मेटल है यहाँ पर, उसको हम लोग सोल्डरिंग पर्पस में यूज करते हैं। इनफैक्ट उस एलॉय का नाम भी अपन सोल्डर ही बोलते हैं, तो इस कारण से ये बिल्कुल सही है। दूसरा बोलता है colourless gas P is nitric oxide. बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि कलरलेस गैस ऑक्सीजन था, नॉट नाइट्रिक ऑक्साइड। तीसरा बोलता है कि metal oxide Y produced is yellowish brown colour. Metal gas Y जो मेटल ऑक्साइड Y जो प्रोड्यूस हो रहा है वो येलोइश ब्राउन है। बिल्कुल बात सही है, PbO जो होता है वो येलोइश ब्राउन होता है, तो मतलब ए और सी ऑप्शन मेरा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन हो जाएगा both A and C is correct, both A and C is correct, right. तो बहुत सिंपल, अगर लेड नाइट्रेट के ऊपर पहले भी हीटिंग के ऊपर क्वेश्चन आ चुका है, क्वेश्चन का नेचर वहां पे कुछ और था, डिफरेंट क्वेश्चन पूछा था, लेकिन हीटिंग हीटिंग तो हुआ ही था, और कलर के ऊपर वहां भी बात हुई थी पिछले साल के क्वेश्चन के अंदर। तो मतलब यह है कि लेड नाइट्रेट की हीटिंग इंपॉर्टेंट है, आयरन सल्फाइड सल्फेट की हीटिंग इंपॉर्टेंट है, इनके ऊपर क्वेश्चन पूछ रहे हैं ये लोग। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बोलता है reactivity of aluminium decreases when it dipped in nitric oxide. बिल्कुल बात सही है, होता है ऐसा बिकॉज ऑफ ऑक्साइड लेयर का फॉर्मेशन हो जाता है मेटल के सरफेस पे। अब यहां पे क्या बोलता है, protective layer of aluminium nitrite. नहीं नहीं नहीं, ऑक्साइड लेयर बनता है, नॉट एल्यूमिनियम नाइट्राइट। तो ये स्टेटमेंट गलत है, ये सही है। अपन देख लेते हैं, statement one is true, statement two is false, option number C is right, right. याद रखना बेटा, एल्यूमिनियम नाइट्रिक एसिड के साथ फर्दर रिएक्शंस नहीं देते because of protective oxide layer का फॉर्मेशन हो जाता है, जो पैसिव नेचर का होता है, जो फर्दर रिएक्शन नहीं देती है।
नेक्स्ट है एटॉमिक स्ट्रक्चर के अंदर चार एटम्स इन्होंने, सॉरी, हाँ, चार एटम इन्होंने ड्रॉ कर रखे हैं और बोल रहे हैं कि भाई साहब ऐसा कुछ है यहाँ पर, ये सारे हैं एक्स वाई जेड डब्ल्यू जो भी है, right, are given in 1 2 3 4 following correct representation are. तो पहला है भाई eight sixteen W O two minus, ये कौन हो सकता है? तो ये ऑक्सीजन हो सकता है, राइट। तो eight O sixteen two minus ये ऑक्साइड है, राइट। अच्छा eight O sixteen, eight O sixteen और यहां पर लिखा है टू माइनस, दो इलेक्ट्रॉन ऊपर से ऐड कर दिया आपने। यहाँ टेन एंड ट्वेंटी है तो ये तुम्हारा नियॉन हो गया, तो ये टेन एंड ट्वेंटी क्या हो गया बेटा? नियॉन हो गया, ये नियॉन है, एक्स तुम्हारा नियॉन है। उसके बाद वाई जो है वो तुम्हारा क्लोरीन है, वाई जो है वो क्लोराइड आयन है, सी एल माइनस है। और जो तुम्हारा डब्ल्यू है वो तुम्हारा सोडियम है, Na प्लस आयन है, राइट, Na प्लस आयन है। अब चेक कर लेते हैं, बोलता है कौन सा करेक्ट रिप्रेजेंटेशन है। तो भाई साहब देखो, अगर हमने 1 2 3 4 के तौर पे 1 है तुम्हारा ऑक्सीजन, चेक कर लो, ऑक्सीजन में जब तुम दो इलेक्ट्रॉन बाहर से डालोगे तो पहले से थे 6 आउटर मोस्ट में, अगर दो तुमने बाहर से और डाल दिए, क्योंकि हमें पता है ऑक्सीजन की वैलेंसी 6 होती है, ग्रुप नंबर 16 है, तो बाहर में अगर पहले से 6 थे आउटर मोस्ट सेल में, अगर तुमने दो बाहर से डाल दिए तो आउटर मोस्ट सेल में 8 हो जाएंगे, 8 हो जाएगा। चेक कर लेते हैं काउंट करके, यहां पर देखो 1 2 3 4 5 6 7 8, परफेक्ट है सर, 8 तो है आउटर मोस्ट में, बिल्कुल सही है। अच्छा अंदर वाले में दो रहेंगे बिल्कुल, क्योंकि वन एस टू होता है तो दो इलेक्ट्रॉन तो अंदर है। मतलब अगर देखोगे ऑक्सीजन का, तुम अगर देखोगे ऑक्सीजन का तो के सेल एल सेल 2 और 6 होता है, लेकिन तुमने दो माइनस कर दिया है तो दो यहाँ पे ऐड कर दो, अंदर वाले में दो होंगे, बाहर वाले में 8 होगा, बिल्कुल सही है। चलिए अंदर में प्रोटॉन आठ एट होता है और न्यूट्रॉन भी 8 होता है, इस कारण से मास नंबर क्या हो जाता है उसका 16 हो जाता है, और चूंकि प्रोटॉन 1 है तो एटॉमिक नंबर 8 रहेगा, राइट। तो मतलब पहला रिप्रेजेंटेशन तो बिल्कुल परफेक्ट है। दूसरा तुम्हारा नियॉन है, नियॉन में हमें पता है कि नियॉन का जो कॉन्फ़िगरेशन होता है वो होता है 2 और 8। अगर देखा जाए तो अंदर वाले सेल में ओनली एक इलेक्ट्रॉन है, मतलब ये तो इनकरेक्ट स्टेट, आई मीन ये तो इनकरेक्ट रिप्रेजेंटेशन है, इसको तो हटा दो। फिर क्लोरीन के बारे में बात करते हैं, क्लोरीन होता है बेटा 2 8 7, लेकिन हमें पता है माइनस है तो एक और इलेक्ट्रॉन ऐड कर दो, सी एल माइनस दे रखा है बेटा, यहाँ पे सी एल माइनस है, सी एल माइनस है वाई तुम्हारा, तो इस कारण से हमने बोला कि भाई साहब सी एल माइनस है तो इस कारण से हमने इसको क्या कर दिया, हमने इसको बोल दिया कि भैया ये भी तुम्हारा सही नहीं है, तो मतलब सो सॉरी सी एल माइनस है तो सेवन प्लस वन कर दिया। अब चेक कर लेते हैं कि आउटर मोस्ट में 8 है क्या इसमें, तो 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 हैं। अंदर वाले में भी 8 होना चाहिए, चेक कर लो, 1 2 3 4 5 6 6 7 8, बिल्कुल 8 है। उसके अंदर वाले में 2 होना चाहिए तो 1 और 2 बिल्कुल सही, मतलब ये वाला रिप्रेजेंटेशन भी सही है, थर्ड वाला भी सही है। तो फर्स्ट वाला भी सही था, सेकंड वाला गलत है, थर्ड वाला रिप्रेजेंटेशन सही है। अब फोर्थ में चेक कर लेते हैं। अच्छा एक और बात है कि अगर मैं इसके अंदर ऐड करूंगा तो ऐड करने के बाद मुझे प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन कितना आने चाहिए मेरे पास, तो प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, हाँ ये भी चेक करना जरूरी है बेटा, तो proton plus neutron must be equal to 35।
बट यहां पर देखो प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन 32 है और 15 प्लस 17 32 होता है, राइट। और दूसरी चीज क्या है बेटा, दूसरा चीज ये है कि भाई साहब यहां पर प्रोटॉन का नंबर 15 दे रखा है, जबकि प्रोटॉन का नंबर 17 होना चाहिए, क्योंकि इसका एटॉमिक नंबर 17 बता रखा है। तो मतलब ये वाला भी गलत हो गया। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तो सही था लेकिन अंदर में गलती हो गई। चलिए अगला वाला देखते हैं सोडियम। तो सोडियम का होता है बेटा Na प्लस, अगर हम देख रहे हैं तो ऐसे सोडियम तो होता है 2 8 1 11 के लिए, लेकिन चूंकि Na प्लस है तो एक इलेक्ट्रॉन हटा दो, मतलब 2 8 हो गया। अब चेक करो अंदर वाले में 2 है, हाँ अंदर वाले में 2 है, बाहर वाले में 8 है तो 2 2 4 2 6 2 8, बिल्कुल 8 है। अंदर में चूंकि इसका एटॉमिक नंबर 11 है तो अंदर में 11 प्रोटॉन होना चाहिए, हाँ 11 प्रोटॉन है। और चूंकि इसका मास नंबर 23 दे रखा है तो न्यूट्रॉन का नंबर 12 होना चाहिए, तभी 11 प्लस 12 कितना हो जाएगा, 23 हो जाएगा। तो बिल्कुल सही है कि ये वाला जो स्टेटमेंट है, आई मीन ये वाला जो तुम्हारा बनाया हुआ एटॉमिक स्ट्रक्चर है या फिर जो रिप्रेजेंटेशन है वो बिल्कुल परफेक्ट रिप्रेजेंटेशन है। तो मतलब हो गया मेरा एक और 1 और 4 सही है, 1 एंड 4 इज ओनली करेक्ट, बाकी सबके सब क्या हैं, रॉन्ग हैं। उन्होंने पूछा था करेक्ट रिप्रेजेंटेशन कौन है, तो आंसर हो जाएगा डी, ओनली 1 एंड 4। सेकेंड वाला कैसे गलत हो गया, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सही नहीं है इसका। और थर्ड वाला कैसे गलत हो गया, तो इसके अंदर जो नंबर ऑफ प्रोटॉन होने चाहिए वो 17 होना चाहिए, बट इन्होंने 15 दे रखा है, इसलिए वो गलती हो गया। नंबर ऑफ न्यूट्रॉन 18 होना चाहिए, बट इन्होंने 17 दे रखा है, तो इसलिए वो भी गलत हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन है, बोलता है कि बताओ इसमें से कौन सा ऑर्डर करेक्ट है। तो पहला है नॉन मेटालिक कैरेक्टर, तो हमें पता है in group sorry in period from left से right non metallic character increase करता है, तो सही बात है, फ्लोरीन सबसे ज्यादा होगा, फिर नाइट्रोजन, फिर कार्बन, फिर बोरोन और लास्ट में सिलिकॉन है, बिकॉज ऑफ सिलिकॉन के बारे में पता है कि ये तो भाई और अगले वाले पीरियड में आते हैं, और पीरियड जब नीचे की तरफ जाते हैं हम लोग डाउन द ग्रुप जाते हैं तो क्या हो रहा होता है, मेटालिक कैरेक्टर बढ़ रहा होता है। तो सबसे कम मेटालिक तुम्हारा फ्लोरीन है, सबसे ज्यादा मेटालिक कैरेक्टर वाला सिलिकॉन है, बिल्कुल सही है, ये करेक्ट आंसर है। अगला है इलेक्ट्रोनिगेटिविटी, हमें पता है फ्रॉम लेफ्ट से राइट इलेक्ट्रोनिगेटिविटी बढ़ती है, बट यहाँ पे घटा रखा है। सर कैसे, आप देख सकते हो कि नाइट्रोजन का ज्यादा होना चाहिए था कार्बन से, लेकिन दे रखा है कार्बन का ज्यादा है नाइट्रोजन से, मतलब यहीं पे चेक करके मैं समझ गया कि ये तो गलत है, राइट, ये गलत है। तो पूछ रहा था नॉट करेक्टली मैच्ड, तो मतलब यही हो गया तुम्हारा बी ऑप्शन इज करेक्ट, मतलब यही तुम्हारा इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, राइट। एटॉमिक रेडियस का भी ऑर्डर सही है, हमें पता है डाउन द ग्रुप साइज बढ़ती है, ब्रोमीन का ज्यादा है क्लोरीन से। और अगला है नॉन ऑफ दिस, तो नॉन ऑफ दिस तो नहीं है, आंसर इसका बी होगा, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देखो क्या बोलता है, बोलता है भाई साहब ये सब इस तरह से है, बोलो कौन कौन सा होना चाहिए। तो भाई साहब देखो रेनू है, मनीष है और राज हैं, इनको तीन चीजें दी गई। तो ये पहली लड़की है रेनू है ये, ओके, ये पहली स्टूडेंट है। ये दूसरा है मनीष, इस मनीष को क्यों दिया गया, ओके।
और तीसरा है राज, राज को आर दिया गया, वेरी गुड, राज का नाम भी आर से स्टार्ट होता है, मिला भी इसको आर, वेरी गुड। अब क्या बोलता है कि बॉइलिंग पॉइंट ये सब है तो और सॉल्युबिलिटी वाटर में ये सब है, तो अगर मान लो इन सब्सटेंस को बाहर निकालना है तो कौन सा मेथड यूज करना सही रहेगा। तो भाई साहब देखो, बॉइलिंग पॉइंट अगर बहुत डिफरेंट हो, हमें पता है वाटर का बॉइलिंग पॉइंट जो होता है, अगर मैं पी को वाटर में डाल रहा हूं और वो कैसा है, सॉल्युबल भी हो गया, ठीक है। अगर बॉइलिंग पॉइंट में बहुत ज्यादा डिफरेंस हो, हमें पता है सॉल्वेंट जो पानी है उसका बॉइलिंग पॉइंट 100 है और जो सल्यूट हमने बाहर से डाला है उसका बॉइलिंग पॉइंट 56 है, तो वैसे केस में हम सिंपल डिस्टिलेशन भी करके आराम से वेपराइज करके हम उसको उड़ा सकते हैं। तो मतलब हो गया सिंपल डिस्टिलेशन करके हम इसको उड़ा देंगे, तो ए रेनू का तो सिंपल डिस्टिलेशन होगा, बिल्कुल सही है। अब मनीष के बारे में आते हैं, बात करते हैं भाई। मनीष का जो ये आर सॉरी क्यू है ये इनसॉल्युबल है। अगर इनसॉल्युबल है पानी के अंदर तो वैसे केस में हम सिंपल सेपरेटिंग फनल यूज करेंगे, तो सेपरेट कर लेंगे, जो इनसॉल्युबल पार्टिकल्स होंगे वो बाहर आ जाएंगे पानी से, तो मतलब ये भी बिल्कुल क्या है, सही है। तीसरा है राज ने यूज करा फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। अगर मान लो बॉइलिंग पॉइंट नियर अबाउट हो सॉल्वेंट के, जैसे कि पानी का 100 होता है और आर का 90 है, तो वैसे केस में we have to go with fractional distillation, right. तो हमें फिर फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन जाना पड़ता है और ऑप्शन नंबर मतलब all of this is correct, option number D is the right answer. मतलब इसमें सारे के सारे स्टेटमेंट क्या हैं, सारे के सारे स्टेटमेंट, सारे के सारे तरीके सही हैं इनके, जिन्होंने भी जो भी तरीका यूज करा, राइट। इनसॉल्युबल को अपन सिंपल सेपरेटिंग फनल से यूज कर सकते हैं। अगर बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज्यादा डिफरेंस हो तो अपन सिंपल डिस्टिलेशन यूज कर सकते हैं, और अगर बॉइलिंग पॉइंट लगभग इक्वल हो सॉल्वेंट के बॉइलिंग पॉइंट के, तो वैसे केस में हमें फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन यूज करना पड़ता है। ठीक है बेटा, चलिए अगला क्वेश्चन है, one mole of hydrocarbon P on complete combustion produces carbon dioxide and H two O in the molar ratio of one is to one. चलिए अब सोचो आप, हमें पता है एक चीज, मैं आपको एक शॉर्टकट बताता हूं बेटा। अगर कभी भी C X H Y, C X H Y plus कभी भी तुम अगर ऑक्सीजन डालते हो कंबस्ट करने के लिए, तो यहां पर X plus Y by four कर देना, ये ऑटोमेटिकली बैलेंस हो जाएगा। गिव्स क्या, तो X moles of C O two और plus Y by two moles of H two O, ये ऑटोमेटिकली बैलेंस हो चुका है। अगर एक्स वाई तुम्हारे, एक्स और वाई तुम्हारे कार्बन एंड हाइड्रोजन के एटॉमिसिटी है। अब बोलता है कि भाई साहब यहाँ जो भी कंबशन हुआ इसमें जो मोलर रेशियो है कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर का, ये जो है वन इस टू वन है। मतलब क्या हो गया, मतलब ये हो गया कि x equal to Y by two होना चाहिए। तो इससे क्या आ गया, तो y equal to y equal to two x आ गया, y equal to two x आ गया। Y equal to two x का मतलब है कि हाइड्रोजन का एटॉमिसिटी, हाइड्रोजन के नंबर उस हाइड्रोकार्बन के अंदर हमेशा ट्वाइस होना चाहिए कार्बन के। ठीक है भाई साहब, अब कौन सा ऑप्शन सही हो सकता है?
चलिए आगे पढ़ते हैं क्वेश्चन उसके लिए। The succeeding the succeeding homologous of P is Q. जो P हमने बर्न करा in the presence of oxygen, combustion करा है, जिससे वन इज टू वन आया है तुम्हारा वाटर एंड कार्बन डाइऑक्साइड, उसको हमने सी एक्स एच वाई मान रखा है। उससे मैंने ये रिलेशन स्टैब्लिश कर ली, जस्ट बिकॉज ऑफ हमें पता है दोनों वन इज टू वन है, मतलब दोनों इक्वल होने चाहिए, तो यहाँ से y equal to two x आ चुका है। अब y equal to two x का केस मतलब हो गया कि भाई साहब ये तो सर हंड्रेड परसेंट क्या होना चाहिए, ये हंड्रेड परसेंट एक, हंड्रेड परसेंट एक क्या होना चाहिए, ये हंड्रेड परसेंट एक, जल्दी बोलो, एल्कीन होनी चाहिए। सर क्यों एल्कीन क्यों होना चाहिए सर? बिकॉज हमें पता है कि C X C N H two N होता है एल्कीन का जनरल फॉर्मूला। मतलब अगर एन है नंबर कार्बन का तो टू एन होना चाहिए किसका, हाइड्रोजन का। ये एक जनरल फार्मूला एल्कीन का है। तो भाई साहब जहां जहां एल्केन है, अब पूछ रहा है द होमोलोगस, अच्छा आगे पढ़ लेते हैं। The succeeding homologous P is Q while proceeding homologous, while preceding homologous is O. पीछे वाला O है, आगे वाला Q है, आगे वाला Q है, बीच में P है। मतलब ऐसा है कि भाई साहब P में जब आप सी एच टू को ऐड करते हो तो आप Q बन जाते हैं, और जब P में आप सी एच टू को माइनस करते हैं तो आप O बन जाते हैं। तो ये पूछ रहा है बताओ P O Q क्या होगा, राइट। और साथ में बोलता है the name of homologous series is R. ये जो होमोलोगस सीरीज का नेम है वो आर है। तो हमें पता है होमोलोगस सीरीज जो होते हैं वो फंक्शनल ग्रुप पे डिपेंड करते हैं। जैसे एल्केन अलग है, एल्कीन का अलग होमोलोगस सीरीज होता है, एल्काइन का अलग होमोलोगस सीरीज है, अल्कोहल का अलग होगा, कार्बोक्सिलिक एसिड का अलग होगा। बस अंतर इतना होगा कि अगला वाला हमेशा सी एच टू से आगे होगा और पिछला वाला हमेशा सी एच टू से माइनस होगा, राइट। एटॉमिक मास का डिफरेंस 14 का होगा, ठीक है। तो ऐसे केस में अगर देखा जाए तो भाई साहब ये तो क्लियर हो गया कि जो सीरीज है वो एल्कीन की है, बिकॉज ऑफ जो यहाँ y equal to two x आया है उस हिसाब से तो एल्कीन ही मेरा ये है, जो हम लोग यूज कर रहे हैं सीरीज वो एल्कीन का सीरीज है। तो मतलब एल्केन तो नहीं हो सकता और यहाँ भी एल्केन तो नहीं हो सकता। अब बचा ये तीनों ऑप्शन। अगर हमने P Q R O, O P Q निकालना है तो मतलब P बीच वाला रखना है, चलो ठीक है बीच वाला P है। अगर मैंने P लिया प्रोपीन के तौर पे तो एल्कीन है, बिल्कुल है। अब अगर प्रोपीन में मतलब सी थ्री एच सिक्स में अगर मैं सी एच टू ऐड करूंगा, सी एच टू ऐड करूंगा तो I will get C four H eight, बिल्कुल ये ब्यूटेन, ब्यूटीन है, बिल्कुल परफेक्ट। और इसमें से अगर मैं सी एच टू को माइनस करूंगा तो I will get C two H four, ये बिल्कुल इथीन है। मतलब मुझे लग रहा है डी ऑप्शन ही करेक्ट है। एक बार इसको भी चेक कर लेते हैं। अगर पेंटीन में सी एच टू ऐड करूंगा तो वो हेक्सीन बनेगा, बट है यहाँ ब्यूटीन, मतलब ये तो नहीं हो सकता, मतलब ये स्टेटमेंट भी गलत हो गया। बात समझ में आ रही है बेटा? तो यहां पर जो तुम्हारा क्यू था वो एक आगे वाला था, ओ तुम्हारा एक पीछे वाला था। बी ऑप्शन में उल्टा दे रखा है, उल्टा दे रखा है। ब्यूटीन को यहां रखना था, हेक्सीन को यहां रखना था, इन्होंने उल्टा कर दिया है तो इसलिए गलत हो गया। तो मेरा आंसर क्या हो जाएगा बताओ? आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन था, नो डाउट बहुत अच्छा क्वेश्चन था, आपको यहां से क्लू लेके आगे बढ़ना था।
चलिए आगे क्वेश्चन है, देखो ध्यान से, बोलता है कार, कॉपर ऑक्साइड है उसमें हाइड्रोजन डाला, तो अपन देखते हैं कॉपर ऑक्साइड यहाँ पर प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट पर है, यहाँ पे जीरो पे जा चुका है, मतलब कॉपर ऑक्साइड का तो रिडक्शन हुआ है। हाइड्रोजन यहाँ पे जीरो पे है और यहाँ पे प्लस वन पे जा चुका है, मतलब इसका ऑक्सीडेशन हुआ है, ठीक है। अगर ये वाला प्रोसेस अगर कोई बोलेगा ये क्या है, तो मैं बोलूंगा three is a reduction process, three is a reduction process. और टू क्या है, तो मैं बोलूंगा two is the oxidation process, ठीक है। जिसका रिडक्शन होते हैं वो क्या होते हैं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। जिसका ऑक्सीडेशन होता है वो क्या होता है, रिड्यूसिंग एजेंट। मतलब तुम्हारा वन जो है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, वन जो है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, और जो फोर है वो रिड्यूसिंग एजेंट है। अब चार ऑप्शन में चेक कर लेते हैं। उसके बाद जो थ्री प्रोसेस है, थ्री वाला process, this is the reduction process, और जो टू वाला प्रोसेस है this is the oxidation process. अब चेक कर लेते हैं कौन क्या है। तो भाई साहब टू ऑक्सीडेशन कहाँ कहाँ दिख रहा है, तो टू ऑक्सीडेशन मेरे को पहले वाले में दिख रहा है और तीसरे वाले में दिख रहा है, मतलब इधर तो गलत हो गया। उसके बाद भाई साहब जो वन है, वन जो है वो अंडरगो ऑक्सीडेशन, देख लेते हैं वन क्या अंडरगो ऑक्सीडेशन है, नहीं नहीं नहीं, वन वन अंडरगो ऑक्सीडेशन, जो वन है, वन कौन है, हाँ वन, वन जो है, वन जो है वो तुम्हारा एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो वन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, यहां दिख रहा है वन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। उसके बाद जो टू प्रोसेस है वो ऑक्सीडेशन है, बिल्कुल ऑक्सीडेशन दिख रहा है मेरे को। थ्री प्रोसेस जो है वो रिडक्शन है, थ्री यहाँ पर रिडक्शन दिख रहा है। एंड जो फोर है वो तुम्हारा रिड्यूसिंग एजेंट है, फोर तुम्हारा रिड्यूसिंग एजेंट दिख रहा है, मतलब बिल्कुल सही है, option number C, option number C मेरा करेक्ट हो गया, राइट। तो थोड़ा सा बस एकदम सिंपल क्वेश्चन था, आपको बस डेफिनेशन पता होना चाहिए, what is oxidising agent, what is reducing agent, what is oxidation process and what is reduction process. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन में से एक आसान क्वेश्चन। चलिए अब आते हैं हम लोग अचीवर सेक्शन के अंदर, अंदर अचीवर सेक्शन के अंदर आते हैं बेटा। इसका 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 one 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 undergo reduction, undergo reduction, one undergo reduction, one undergo reduction, ठीक है। Two is reduction, two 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 oxide, नहीं ये यहाँ पर इन्होंने इसको ऊपर कर दो बेटा, इसको ऊपर कर दो, ये आंसर हुआ, ठीक है। चलिए अगला की तरफ बढ़ते हैं बेटा, अगले की तरफ बढ़ते हैं। अगले में दे रखा है ये पूरा का पूरा पैराग्राफ आपको देखना है, अचीवर सेक्शन में आ चुके हैं, अब अच्छा है, मजा आएगा इसमें तो। रीड दी पैसेज, ठीक है। Electronic configuration of four atom element P Q R S are given, इस तरह से दे रखा है। पूछ रहा है एलिमेंट कौन कौन से सेम पीरियड से बिलोंग करता है, पहले वाले कॉलम में बताना है, और दूसरे वाले में कौन कौन सिमिलर ग्रुप में बिलोंग करते हैं। देखो पीरियड सिमिलर उनका होता है जिसमें नंबर ऑफ सेल इक्वल होते हैं। अब मुझे पता चल गया इसमें नंबर ऑफ सेल कितने हैं सर, तो नंबर ऑफ सेल एक दो तीन चार, इसमें चार सेल हैं, इसमें एक दो तीन सेल हैं, और इसमें एक दो सेल हैं, इसमें भी एक दो सेल हैं, मतलब ये दोनों तो सिमिलर पीरियड वाले हैं, आर और एस। कौन सा ऑप्शन में आर एस दिख रहा है? एक ही ऑप्शन है यहाँ पे आर एस वाला, ये वाला, तो मेरा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा। अच्छा ये भी चेक कर लेते हैं सेम ग्रुप वाले कौन है। अब क्यू एंड एस देखो, क्यू एंड अब इसके हिसाब से चेक कर लेते हैं क्या ये सही है गलत है। क्यू एंड एस कौन सा है क्यू, कौन सा है क्यू, ये है क्यू। क्यू के आउटर मोस्ट में जितने इलेक्ट्रॉन होंगे अगर उतने ही आउटर मोस्ट में एस के भी हो गए तो हम लोग बोलेंगे भाई सेम ग्रुप वाला है। चेक कर लेते हैं, एक क्यू के आउटर मोस्ट में एक, वन, उसके बाद टू थ्री फोर फाइव, यहां देख लेते हैं बेटा वन टू थ्री फोर फाइव। अच्छा मतलब दोनों में पांच पांच हैं आउटर मोस्ट में। आउटर मोस्ट में अगर फाइव होते हैं मतलब आउटर मोस्ट में अगर इलेक्ट्रॉन के नंबर सेम होते हैं तो वो सिमिलर ग्रुप वाले होते हैं। बिल्कुल सही बात है। जो तुम्हारा क्यू और एस है, जो तुम्हारा क्यू और एस है वो तुम्हारा सिमिलर ग्रुप वाला है। ये तुम्हारा पी था, क्यू था, आर था, एस था, तो क्यू और एस सिमिलर ग्रुप वाले हैं बिकॉज सिमिलर ग्रुप वाले वो होते हैं जिनके आउटर मोस्ट में सिमिलर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं, और सिमिलर पीरियड वाले वो होते हैं जिनके पास सिमिलर नंबर ऑफ सेल होते हैं। तो बिल्कुल सही आंसर है तुम्हारा सी। चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन क्या बोलता है? बोलता है read the given passage, answer the following. The electronic arrangement of four atom P Q R S is this. Okay, ये पी क्यू आर एस का दे रखा है। अब देखना ध्यान से बेटा, पी क्यू आर एस में देख लेते हैं भाई साहब। पी में दो इलेक्ट्रॉन आउटर मोस्ट में है, ठीक है। कितने सेल हैं बेटा? एक दो तीन चार। चौथे सेल में मतलब फोर्थ पीरियड का एलिमेंट है, तो beryllium second period, magnesium third period, calcium, मतलब ये तुम्हारा कैल्शियम है। ओके, अब आ जाते हैं क्यू में, तो एक दो तीन चार पांच, फाइव इलेक्ट्रॉन्स हैं। कितने पीरियड हैं? तो one two three, third period पांच इलेक्ट्रॉन। आउटर मोस्ट में फाइव मतलब ग्रुप नंबर फिफ्टीन, ग्रुप नंबर फिफ्टीन में नाइट्रोजन आता है, ये पीरियड नंबर टू है। उसके बाद फॉस्फोरस आता है, ये पीरियड नंबर थ्री है, तो मतलब तुम्हारा क्यू जो है वो तुम्हारा एक फॉस्फोरस है, ये फॉस्फोरस है, ये फॉस्फोरस है, ठीक है। सर कैसे पता किया आपने? तो बेटा आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन काउंट कर लिया और देख लिया नंबर ऑफ सेल कितने हैं। अगर नंबर ऑफ सेल तीन है तो मतलब वो पीरियड नंबर थ्री का एलिमेंट है, और आउटर मोस्ट में अगर पांच इलेक्ट्रॉन है मतलब वो ग्रुप नंबर फिफ्टीन का एलिमेंट है। तो पीरियड थ्री ग्रुप नंबर फिफ्टीन किसका होता है? तो फॉस्फोरस होता है बेटा, ठीक है। उसके बाद आते हैं आर के पास, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, अरे भाई साहब एट इलेक्ट्रॉन्स है भाई। अगर एट इलेक्ट्रॉन है और दो सेल हैं मतलब सेकंड पीरियड का एलिमेंट है और आठ इलेक्ट्रॉन है, तो हीलियम के बाद आता है नियॉन, तो मतलब मेरा ये जो एलिमेंट है वो नियॉन है, ये एलिमेंट तुम्हारा नियॉन है। ये पीरियड नंबर टू का आता है और आउटरमोस्ट में एट होता है, ऑक्टेट कंप्लीट होता है, ग्रुप नंबर एटीन है। उसके बाद देखते हैं इसके पास दो two two four one five, five electrons हैं और अंदर में दो हैं, सेवन इलेक्ट्रॉन्स हैं, किसमें होते हैं? तो नाइट्रोजन में होते हैं, तो ये हो गया नाइट्रोजन। चलो अब ऑप्शंस पढ़ लेते हैं फटाफट। बोलता है element P has least metallic character. Element P कौन सा है बेटा? पी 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 नहीं, एलिमेंट पी तो मोस्ट मेटालिक कैरेक्टर वाला है, क्योंकि सबसे ज्यादा मेटालिक कैरेक्टर किसका होगा? तो सबसे ज्यादा मैग्नीशियम सॉरी कैल्शियम का ही होगा, तो ये तो गलत हो गया। पूछ क्या रहा था आपसे वो स्टेटमेंट करेक्ट कौन सा है, तो चलो ये तो गलत है। The atomic size of S is greater than that of P. Atomic size of S ग्रेटर है पी से। देख के ही क्लियर है भाई साहब, ये चार पांच चार सेल वाला एलिमेंट है, वो दो सेल वाला एलिमेंट है, हंड्रेड परसेंट है। जो पी की साइज होगी वो एस से बड़ी होगी, तो मतलब ये भी क्या हो गया, गलत हो गया। Element S is more electronegative than Q. Element S कौन है भाई साहब, नाइट्रोजन, और एलिमेंट क्यू कौन सा है, वो है नाइट्रोजन, और ये कौन सा है, फास्फोरस। हाँ, हमें पता है कि नाइट्रोजन का जो होता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होता है फास्फोरस से, because of down the group electronegativity increase करती है, सॉरी डिक्रीज करती है। तो नाइट्रोजन के नीचे आता है फास्फोरस, तो इसलिए नाइट्रोजन का ज्यादा होता है किससे, फास्फोरस से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। मतलब ये वाला स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट है। और ऐसे भी electronegativity inversely proportional to size की होती है। अगर यहाँ पे साइज छोटी है, ये साइज बड़ी है, तो ऑब्वियसली छोटा वाला मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा। और ऐसे भी हमें पता है कि नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी मोर होती है फास्फोरस से, because of down the group electronegativity decrease करती है, because of size increase करता है। और नाइट्रोजन एंड फास्फोरस दोनों सिमिलर ग्रुप वाले हैं, क्योंकि दोनों के आउटर मोस्ट में सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, फाइव एंड फाइव, राइट। चलिए, तो मतलब हो गया भाई साहब। और बोलता है आर रिएक्टिव गैस है। अरे भाई साहब ये तो ब्लंडर है, हमें पता है नियॉन तो किसी हालत में रिएक्टिव नहीं है, राइट। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन में से एक, although obviously you will have to have the information, knowledge about of knowledge about the periodic table. Periodic table के ऊपर क्वेश्चन अच्छे बन रहे हैं और पीरियोडिक टेबल के साथ इन्होंने मिक्स कर रखा है इसमें एटॉमिक स्ट्रक्चर को, तो दोनों को कंबाइन करें, क्लास नाइन्थ एंड टेंथ दोनों कंबाइंड हो गए क्वेश्चन बनाए, बहुत ही ब्यूटीफुल अच्छा क्वेश्चन। लेकिन इन क्वेश्चन को करने का सबसे पहला तरीका होता है आप फटाफट एटम आइडेंटिफाई कर लो और उनकी प्रॉपर्टीज हमें ऑलमोस्ट पता होती हैं। अगर मैं ऐसे पी क्यू आर एस के तौर पे देखूंगा तो मैं आंसर करना मेरे लिए मुश्किल हो जाता, तो इसलिए मैंने क्या करा, पहले पहले एलिमेंट आइडेंटिफाई कर लिया, नंबर ऑफ सेल और आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन को देख के, और फिर मैंने आराम से पढ़ के चारों स्टेटमेंट आंसर कर दिए, क्योंकि we are more familiar for you know familiar towards the elements rather this P Q R S, है ना। तो इसलिए बेटर है कि आप एलिमेंट्स फाइंड कर लिया करो। चलिए, तो इसी के साथ बेटा हमारा ये सेशन खत्म हो गया। I hope आपको सारे क्वेश्चंस बिल्कुल समझ में आए होंगे। और मैं बोलूंगा अगर सारे सेशन को अगर आप देखोगे तो मोस्टली कंसेप्ट्स क्या हो रही हैं, रिपीट हो रही हैं। हाँ, क्वेश्चन का नेचर चेंज हो जाता है, क्वेश्चन का you know ask change हो जाता है, but the nature of the question, the topic they have covered are mostly similar, right. तो इस कारण से बेटा इन टॉपिक्स के ऊपर थोड़ा और स्ट्रांग होल्ड बना लो अपना, इन क्वेश्चंस को दोबारा दोबारा खुद से दिमाग ला के सॉल्व कर लो। I guess तुम्हारा जो पेपर आने वाला है nso का वो बहुत अच्छा जाएगा। So all the very best. And before that बच्चों, अगर आप हमसे और फर्दर जुड़ना चाहते हैं तो बिल्कुल आप विजिट कीजिए इस वेबसाइट को myclassroom dot digital. यहाँ पे आपके फ्यूचर के लिए बहुत सारे ऐसे कंटेंट्स और ऐसे कोर्सेज हैं जो आपको बेनिफिट बेनिफिट करेंगे आपके you know incoming exams के लिए जो आप फ्यूचर में लिखने वाले हैं। चाहे आप साइंटिस्ट बनना चाहते हैं, डॉक्टर, इंजीनियर या लॉयर या चार्टर अकाउंटेंट या जो भी बनना चाहते हैं, आपके लिए सारे सोल्यूशंस यहाँ हमारे पास myclassroom डॉट डिजिटल में अवेलेबल है। और अपार्ट फ्रॉम दैट आपको इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है और वीडियोस को शेयर करना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो फर्दर अदर सब्जेक्ट्स हैं इसी पर्टिकुलर ईयर के, like physics, biology and logical reasoning, ये तीनों आपके वीडियो सॉल्यूशंस अवेलेबल हैं, तो प्लीज़ उसको भी जाके एक बार विजिट कर लो। मुझे लगता है वहाँ पर भी क्वेश्चन का नेचर ऑलमोस्ट सिमिलर सा ही होगा, तो आप लोग अगर उसको दोबारा से, आई मीन इन सारे ईयर्स के क्वेश्चन अगर वन टू वन कर लोगे तो आपका जो nso आने वाला है वो बहुत अच्छा जाएगा। ठीक है बच्चों, चलिए, so all the very best for NSO, take care, bye bye.